नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे RSCIT एग्जाम में मोस्ट क्वेश्चंस। हम आपको क्वेश्चंस प्लस आंसर बताएंगे और उसको समझाएंगे भी, आप किस प्रकार उसका आंसर दे सकते हैं। इसमें सबसे पहला आता है, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। इसमें है पहला विंडो सेवन, दूसरा पेज मेकर, तीसरा है नोटपैड और चौथा है फोटोशॉप। विंडो सेवन ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, पेज मेकर ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, नोटपैड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है और फोटोशॉप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। हमारा क्वेश्चन था इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, तो इसका आंसर हुआ विंडोज सेवन। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर को चलाता है और अन्य सॉफ्टवेयर चलाने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। इसमें पहला है ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा है अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर यानी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तीसरा है ए और बी, चौथा है इसमें उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर हुआ ऑपरेटिंग सिस्टम। क्यों कंप्यूटर हार्डवेयर को और सॉफ्टवेयर दोनों को चलाने का काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी दोनों का माध्यम होता है। तीसरा क्वेश्चन है, एक आउटपुट डिवाइस का एक उदाहरण है, स्कैनर, फ्लोटर, टेप, सॉफ्टवेयर। इसका आंसर हुआ फ्लोटर, क्योंकि फ्लोटर आउटपुट डिवाइस है, हम स्कैनर की बात करते हैं इनपुट डिवाइस है और सॉफ्टवेयर अलग हो गया। मित्रों, हम इसके साथ साथ आपके जो अल्फ़ाबेट में आंसर आ रहे हैं उसको भी समझा रहे हैं, जिससे ज़रूरी नहीं इसी प्रकार प्रश्न आए, प्रश्न कैसे भी घूम के आए आप उसका आसानी से आंसर दे सको। अब मित्रों, यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप राइट साइड में रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करें। उसके पास में बेल आइकन दिखाई देगा, उस पर ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे ये चैनल सब्सक्राइब हो जाए और आगे और भी नोट्स हैं, पेपर्स हैं, मोस्ट क्वेश्चंस हैं, जो आदि जानकारियाँ आप तक आसानी से पहुँच सके। आगे हम बात करते हैं निम्न में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम की एक सीमा है। पहला है स्पीड, दूसरा है शुद्धता, तीसरा है परिश्रम, चौथा है बुद्धि का अभाव। इसका आंसर आएगा बुद्धि का अभाव। पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। पहला है विंडोज सेवन, दूसरा है पेज मेकर, तीसरा है नोटपैड, चौथा है फोटोशॉप। अभी फर्स्ट क्वेश्चन आया था उसमें था इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। अभी क्वेश्चन आ रहा है इनमें से एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर हो गया विंडो सेवन। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन है, मेन फ्रेम कंप्यूटर बहुत सस्ते हैं, इस कथन का उत्तर निम्न विकल्पों में से चुनें, सही या गलत। इसका आंसर है गलत।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, कौन सा कंप्यूटर वर्गीकरण नहीं है? पहला है मेन फ्रेम, दूसरा है मैक्स फ्रेम, तीसरा है मिनी, चौथा है नोटबुक। इसका आंसर है B, max frame. Max frame कोई कंप्यूटर नहीं होता है। एट नंबर क्वेश्चन है, सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? पहला है मेन फ्रेम, दूसरा है माइक्रो, तीसरा है वर्क स्टेशन, चौथा है सुपर कंप्यूटर। इसका आंसर है सुपर कंप्यूटर। अब हम बात करते हैं डेजी व्हील प्रिंटर का एक उदाहरण है। इसमें पहला है मैट्रिक्स प्रिंटर, दूसरा है इम्पैक्ट प्रिंटर, तीसरा है लेजर प्रिंटर, चौथा है मैनुअल। इसका आंसर है इम्पैक्ट प्रिंटर। ऐसे प्रिंटर को दो भागों में बांटा गया है, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मेमोरी प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश होती है? पहला है स्टैटिक रैम, दूसरा है डायनेमिक रैम, तीसरा है ईपी रोम और चौथा है रोम। इसका आंसर आएगा डायनेमिक रैम। अगला क्वेश्चन है, रैम से अधिकाधिक प्रयोग में ली जाने वाली जानकारी को संग्रहित करने के लिए कौन सी मेमोरी का उपयोग किया जाता है? पहला है कैश मेमोरी, दूसरा है मेन मेमोरी, तीसरा है रजिस्टर, चौथा है रोम। इसका आंसर है कैश मेमोरी। अगला क्वेश्चन है, एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस को कागज़ पर पेंसिल द्वारा लिखी जानकारी स्कैन और पढ़ता है। आंसर है ओ एम आर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी मेमोरी अस्थिर प्रकृति की है? जिसका आंसर है रैम। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के संयोजन के उपयुक्त कौन सा प्रिंटर टोनर का उपयोग करता है? इसका आंसर आता है लेजर प्रिंटर। इससे अगला प्रश्न है, आपके कंप्यूटर को कॉन्फ़िगरेशन से क्या मतलब है? इसका आंसर है उपरोक्त सभी, मीन्स सीपीयू सर्टिफिकेशन, रैम और हार्ड डिस्क, यानी मीन्स उपरोक्त सभी। आठवां क्वेश्चन है, डीपीआई का विस्तृत रूप। इसका आंसर आएगा डॉट प्रति इंच, डॉट पर इंच। इस प्रकार 16 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। आप सभी को धन्यवाद। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल, तो आप नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दें, जिससे कोई मोस्ट क्वेश्चंस या पेपर्स ईटीसी जो भी जानकारी है वो आप तक आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।